लेंगे ठीक है और फिर से यहीं पर हम स्टिच करेंगे स्लिक स्टिच लगाते हुए ठीक है दोनों का अलग अलग गेट परदे का डिजाइन आप लोगों के साथ शेयर करें ग्रीन वाला अलग और और अरेंज वाला अलग ठीक है देख सकते हैं कितनी प्याइल स्टिच करेंगे हैं अब इस वाले में हम आपको इसको सीमपल से डिजाइन है यह बहुत कम टाइम में आप उसको इसली बनाके कंप्लीट कर सकते हैं तो friends मैंने वीडियो काया है और चली इसको complete कर लेते हैं फिर बनाते हैं ठीक है सबसे पहले देखे white color यूज करना है और orange color में green color का ठीक है तो फिलाल अभी वाइट कलर का आपको बदा देते हैं बना करके चलीए सबसे पहले एक सिंपल नॉट लगाएंगे ठीक है चली फिलाल सबसे पहले एक हम नॉट लगा लेते हैं थ्रड यह वाइट कलर का और यहां पर सिंपल नॉट लगा लिया ठीक है आप देख सकते हैं क्रोचे ठूक हमारा है इसमें धागे को टाइट कर लेना है और देखे यह हमने कर आपको ध्यान देना है कि एक साइट की पंखुडकी को ही लेना है ठीक है तो बाकी जितना भी है उसारा इस तरीके से करते हुए स्ब्सक्राइट कर ले ना है ठीक है देख सकते हैं यहाँ परğinष्ट लगांगे ऐस तरीके से धागये कीश्मु से निकालती हो जाना है और यहाँ परेस्ट फ्रीकर्या लगाते हूं इसको यहां पे हम complete कर लेंगे फिर one two three four five का chain लेंगे ठीक है और फिर सब यहीं यहां देखी स्टिच करेंगे चिस्टिच लगाते हुए ठीक है तो देखे फायनली हमने यहां पर यह फ्लार बनाकर complete कर लिया फिर one two three four five six seven eight ठीक है एट का चेन बनाना है हमको बीच में ठीक है फिर से बल लेती हो जाना है जितना थ्रेड ना सारा एक साथ पकड़ लेना है फ्रेंट्स देख सकते हैं आप लोग एक भी स्किप मत करिएगा वरना डिजाइन अच्छी नहीं बनेगी ठीक है इधर से खुल सकते हैं फिर स से यहां से इस को इस तरीके से निकाल लेंगे और यहां पर देखिये लगाएंगे इस तरीके से और यहां से लिखानेकर 1-2-3-4-5 का चैन लिए और लेंगे, 1,2,3,4,5 का chain लेंगे और यहां पिसली पिस्टीच लगाते हुए thread को इस तरीके से निकाल लेंगे ठीक है, फिर 1,2,3,4,5,6,7,8 का chain लेंगे और फिर बल लेती हो जाना है और यहां से देखिए सारा thread एक साथ फिर से इस तरीके से पकड़ते हुए हमें फिर से सा चारा कवर करते हूँ इसको स्टिच करना है ठीक एक भी स्किप मत करियेगा फ्रेंड और से आप लोगë त Mysia लगाएंगे तिक है अब यहां फिर से हम चींड बनाइंगे 12345 तरिके लगा दिया तेक है देखry यहां फिर से यहां से 1,2,3,4,5,6,7 का चेन लिया और फिर से यहां पर slip stitch लगा दिया हमने और 1,2,3,4,5 पर चेन लेना है और फिर से यहां से 1,2,3,4,5,6,7,8 का चेन लेंगे और फिर से बल लेते हो जाना है और जितने फ्रेट्स हैं फ्रेंड सबको इस तरीके से पकड़ते हुए देख सकते हैं आप लोग इधर यह इस तरीके से हैं पकड़ते हुए पूरा हमको यहां पर slip stitch लगाते हुए धागे को खींच लेना है देखे इस तरीके से एक भी skip नही करना है सारा हमें इस तरीके से बुनते हुए चले जाना है ठीक है तो देख सकते हैं आप लोग यह इस तरीके से कंप्लीट कर लेना है है यह इस तरीके से फिर से नॉट लगा लेना है और यह निकाल लेना है ठीक है तो देखे इस तरीके स्वाइल हमने इसको कंप्लीट कर 1234 567 लिया और फिर से हाँ पर हम लगा लेंगे sleep eix 55 visible टीजडिय फिर यहां पी LeagalingART 1534 5678 za Lie टीकर फिर से बल लती हो जाना है और इसको फिर से सारे थ्रेड को कबर करती friends देख सकते हैं अप लोग हमीं ना लेना है देखिए सारा इस तरीके से cover करते हुजाएंगे न और यह पूरा thread इक सत पकड़ते हुए हमको यहां से knot लगाना है ठीक है इस तरीके से knot लगा लेते हैं फिर से यहां पर बल लेते हुजाना यह देखिए इस तरीके से बना लेना है और यहां से 1,2,3,4 ठीक है तोड़ा सा zoom हो गया है ठीक है । 3,4 और यह five का chain लेंगे ठीक है और फिर से यहां से slip stitch लगा देंगे और फिर 1,2,3,4,5,6,7 का chain लेंगे और यहां पिर लगा लेंगे slip stitch one, two, three, Four, five का chain लेंगे लगा लेंगे slip stitch ठीक है देख सकते हैं आप लोग फिर one, two, three, four, five, six, लिए बल लेती हो जाना है सारा प्रोसेस इस तरीके से कम्प्रीट करना है देख सकते हैं आप लोग विल्कुल भी चेंज नहीं सेम लेकिन हाँ थ्रेड को एक बार भी आपको एक भी थ्रड़ स्किप नहीं करना देखि सारा थ्रड़ इस तरीके से पकड़ते हुए हमें इस खीच के देख लेना है कि कोई छूट तो नहीं रहा है और उसके बाद से फिर से इसम से निकालते हुए यहां से इस तरीके से लेके आना है इस तरीके से ठीक है और यहां पर फिर से हम बनाएंगे देख सकते हैं आप लोग 1,2,3,4,5 का चेंज लिया स्लिप स्टिच लगा ठीक है फ्रेंड्स तो इस तरीके से हमने इसको कम्प्लीट कर लेना है अब यहां से देख सकते हैं आप लोग 1,2,3,4,5,6,7,8 का चेंज लेना है और यहां पर लाकर के हमें स्लिप स्टिच लगा करके यहां पर धागे को कट कर देना है देखें यहां पर एक और नॉट ल देखेंगे और धागे को यहीं पर हम कट कर देंगे तो फ्रेंड्स देख सकते फाइनली यह बनके कम्प्लीट हो गया है यह देखी एक फ्लावर हमने इस तरीके से इसके आउट लाइनिंग करके तयार कर लिया ठीक है और बाकी जो यह त्रेट्स बचें दोनों को एक साथ यहां पर आप लोग एड़ कर दीजिए जोइन करके धागे को हमें यहां पर कट कर देंगे जिससे की पता नहीं चलने पाएगा कि कहां से हमने इसको स्टीच किया हुए ठीक अभी इस त्रेट को जो एक्स्टा जो थ्रेड है ना इनको यहां से हम कट करेंगे देख सकते है तो फाइनली वनके कम्प्रीट हो गया देख सकते हैं थोड़ा सा इस तरीके से इसको खींचा व दे दीजिएगा जिससे का फाइनल लोक बहुत अच्छा लगे और देख सकते हैं फाइनली यह फ्लावर बनके कितना खुबसूरत यह कम्प्लीट हो गया देखि कितना प्या मैं इस तरीके से इस फ्लावर को बनाएंगे और इसी टीज करेंगे ठीक है इस वीडियो में आपके ऊप्रेस करना मत भूलिएगा जिसके मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नौटिफिकेशन आप लोगो टाइम टू टाइम मिलती रहेगी तो फ्रेंड्स में इसके नेक्स्ट पार्ट में तब तक के लिए बाई बाई टेक एर एंड थैंक्स पो वाचिंग बाई